प्रियागराज जिले में बाहुबली अतीक हमद और उसके भाई अश्रफ एहमद की हत्या के बाद से हाई अलर्ड घोशित कर दिया गया है अतीख हत्याकान के बाद उत्तर प्रदेश के कानपुर, लखनव, वारानसी और प्रयागराज में कई जगहों पर सुरक्षा व्यवस्थाएं बढ़ा दी गई है सियम योगी के आधिकारी का आवाज से लेकर प्रयागराज में उमेश पाल के खर्त, सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है, लेकिन इस बार उत्तर प्रदेश के कानून के राज़ पर गंभीर सवाल है सवाल उठाने वालों में उत्तर प्रदेश के पूर्व सियम अखिलेश यादव से लेकर पूर्व केंदरी मंत्री और सुप्रीम कोर्ट के वरिस्ट वकील कपिल सिब्बल तक का नाम शामिल है कपिल सिब्बल ने अपने ट्वीट में लिखा है तू मडर्सिन यूपी यानि उत्तर प्रदेश में दो हत्याएं अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ एहमद की और कानून की वहीं दूसरी और अखिलेश यादव ने भी उत्तर प्रदेश के पूरे खटना करम पर सवाल या निशान खड़ा किया है अखिलेश यादव ने अपने ट्वीट में योगी सरकार पर सवाल खड़े करते हुए कई बाते लिखी है उत्तर प्रदेश में अपराध की प्राकास्था हो गई है और अपराधियों के होसले बुलंद है जब पुलिस के सामने सुरक्षा घेरे के बीच सरयाम गोली बारी करके किसी की हत्या की जा सकती है तो आम आदमी की सुरक्षा का क्या इससे जनता के बीच भय का वातावरन बन रहा है ऐसा लगता है कि कुछ लोग जानबूच कर ऐसा वातावरन बना रहे है लेकिन उत्तरपदेश में हुई इस घटना पर कई गंभीर सवाल है पुलिस के अभी रक्षा के बीच दो हाई प्रोफाइल कहदियों को लोग मारते हैं मारने के बाद गिरफतार हो जाते हैं इस बीच कुछ बाते कही जाती हैं लेकिन इस पूरे घटना क्रम से ये साबित होता है कि कानून का राज कहा है उत्तरप्रदेश की घटना ने उत्तरप्रदेश में कानून के राज बुल्डोजर राज और सरकार के तमाम दावों पर सवाल खड़ा किया है जिस शक्स की पूरी सुरक्षा को सुप्रीम कोट के आदेश पर सुनिश्चित किया जा रहा था जिस शक्स की गाड़ी की 400 किलोमेटर के बाद जाँच कराने की बाद थी जिस शक्स की हर 24 गंटे बाद मेडिकल जाँच कराने की बाद कही गई थी उसे सरे राह गोली मारी गई है प्रियागराज में धारा 144 लागू है मुस्लिम इलाकों में कर्ष्ट बढ़ा दी गई है पुलिस कर्मियों ने तमाम इलाकों में तमाम तरीके के विवस्ताइं की है लेकिन सवाल इस बात पर है कि ये घटना हुई क्यों योगी सरकार पर बहुत बड़ा टेंट लगा है सरकार के सुशाशन पर सरकार के दावों पर जो अतीक के खिलाब कारवाई करके हीरो बन रही थी इस बार गोली चलने की एक घटना ने सरकार की सारी विवस्ताओं को गढ़धरे में खड़ा कर दिया